नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ तान्या सिंह। बात करेंगे राजनीति की बड़ी खबरों के बारे में। राष्ट्रीय जनता दल के प्रमुख लालू प्रसाद यादव ने केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह की हिंदू स्वाभिमान यात्रा पर सख्त प्रतिक्रिया दी है। लालू ने कहा है कि गिरिराज सिंह को उस तरह की भड़काऊ बयानबाजी करने की आदत है और यह कोई नई बात नहीं है। उन्होंने कहा कि उनके शासन और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के शासन में कोई खास अंतर नहीं है। लालू का मानना है कि गिरिराज सिंह इस प्रकार के विभाजनकारी बयान देते रहते हैं, लेकिन उनके रहते कोई भी राज्य में दंगे या सांप्रदायिक झगड़े नहीं भड़का सकता। उन्होंने यह भी स्पष्ट किया है कि हिंदू और मुस्लिम एक साथ शांति से रहते हैं और किसी को उनके बीच फूट डालने का अधिकार नहीं है। यह बयान लालू यादव ने बुधवार को मीडिया से बातचीत के दौरान दिया है, जिसमें उन्होंने बिहार में हालातों के लिए सीधे तौर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को जिम्मेदार ठहराया। जी हां, लालू प्रसाद ने कहा कि राज्य में जो कुछ भी गलत हो रहा है उसकी पूरी जिम्मेदारी नीतीश कुमार की है। जी हां, केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने सीमांचल क्षेत्र में हिंदू स्वाभिमान यात्रा निकाली थी। इस यात्रा के दौरान उन्होंने पूर्णिया, अररिया, कटिहार और किशनगंज जैसे मुस्लिम बहुल इलाकों में हिंदुओं से एकजुट होने का आह्वान किया है। इसके साथ ही उन्होंने बांग्लादेशी घुसपैठियों का मुद्दा भी उठाया और हिंदुओं से अपील की कि वे अपने स्वाभिमान की रक्षा के लिए संगठित हों। इस यात्रा के दौरान बीजेपी सांसद प्रदीप कुमार सिंह का एक बयान भी चर्चा में रहा। आपको बता दें कि जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर अररिया में रहना है तो हिंदू बनकर रहना होगा। उनके इस बयान से काफी विवाद उत्पन्न हुआ है और इस पर राजनीतिक प्रतिक्रियाएं भी आई हैं। इस मामले में लालू यादव के बेटे और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने भी बीजेपी पर तीखा हमला किया है। तेजस्वी ने प्रदीप कुमार सिंह के बयान को लेकर कहा कि बीजेपी के सांसद ने राज्य का माहौल खराब करने के लिए उकसाने वाले बयान दिए हैं। उन्होंने यह भी कहा कि देश की मिट्टी में सभी धर्मों और समुदायों का योगदान है और स्वतंत्रता संग्राम में सभी ने बराबर का हिस्सा लिया है। तेजस्वी ने यह भी चेतावनी दी कि अगर किसी ने मुसलमानों के खिलाफ गलत इरादे से दिखा तो वह उसे कड़ा जवाब देंगे और उसे मुंह तोड़ सबक सिखाएंगे। इस विवाद के चलते बिहार की राजनीति में एक बार फिर से सांप्रदायिक मुद्दों पर बहस छिड़ गई है। हिंदू स्वाभिमान यात्रा के माध्यम से बीजेपी के नेताओं ने राज्य के हिंदुओं को एकजुट करने का प्रयास किया है। वहीं आरजेडी और अन्य विपक्ष दल इसे सांप्रदायिक विभाजन की राजनीति करार दे रहे हैं। लालू यादव और तेजस्वी यादव के बयानों से यह भी साफ हो गया है कि आरजेडी इस मुद्दे पर बीजेपी को घेरने का कोई मौका नहीं छोड़ना चाहती है। वहीं आपको बता दें कि यात्रा के दौरान दिए गए बयानों पर राज्य में राजनीतिक सरगर्मियां बढ़ गई हैं और इसने बिहार की राजनीति में नया मोड़ भी ला दिया है। साथ ही इस बयानबाजी को लेकर लालू प्रसाद यादव और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी काफी चर्चा में आ गए हैं। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए 24। धन्यवाद।